अब समस्त खंडवा जिले में निर्मान की दुनिया में विश्वस्तनी कारियों के लिए साइं कंस्रक्शन एंड कंसल्टेंसी जियां सभी प्रकार के भवन, दुकान, ओफिस, गोडाउन, मांगलिक परिसर, होटल, गार्डन, फॉर्माउस, वेराउस के निर्मान कार्य और नगरपालिक निगम की टिन्सी की परमिशन सभी प्रकार के आधुनिक एलिवेशन, इंटीरियर, और्किटेक्चर कारियों के लिए संपर्क करें इंजिनियर आकाश नेबनानी, साइं कंस्रक्शन एंड कंसल्टेंसी, मोगट रोड तीरत धाम गुरुद्वारे के सामने, जेके स्टूडियो के ऊपर, खंडवा खंडवा में कोरुना की तीसरी लहर की संभावना के बीच व्यापारी वर्ग को एक बार फिर से सचेत किया गया दो बार लोगडाउन से व्यवसाईयों का भारी नुक्सान सहन कर चुके व्यापारियों से एक बार फिर मास्क पहनने की अपिल की गई व्यापारी वर्ग के लिए सदेव समर्पिस संस्ता पूर्वनिमार चेंबर ओफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज खैंडवा ने सभी व्यवसाईयों से कुरूना नियमावली का पालन करने और मास्क पहने की अपील की है चेंबर के वरिष्ट पदादिकारियों ने बुद्वार शाम सभी व्यवसाईयों से अपील की और नो मास्क नो एंट्रे लिखे इस्टिकर वित्रित किये और दुकानों पर चिपकाए केवड राम चोराहे से वित्रण प्रारंब किया गया चेंबर अफ पॉमर्स के पदादिकारियों और व्यवसाईयों ने बुद्वार शाम बॉमबे बाजार के प्रतिस्ठानों पर मास्क के स्टिकर विच्रित किये और दुकानों पर चस्पा किये चेंबर ने अपिल में कहा कि जिला प्रशासन दुआरा जारी COVID-19 नियमावली का पूर्ण पालन करे मास्क का निवार्य प्रयोग करते रहें तथा अपने सभी ग्रहा को और अन्य जन्ता को भी प्रेवित करे इस आउसर पर जिन व्यापारियों ने मास्क नहीं पहने थे उनसे विसेश निवेदन किया गया और सावधान रहने की अपिल की गई चेंबर के वरिष्ट पतादीकारों ने अपिल करते हुए कहा कि कोविट के संक्रमन को रोखने और तिसरी लहर के अगमन से व्यापारियों को प्रभावित होने से बचाने के लिए हमें जिला प्रशासन और स्वास्विभाग की ओर से जारी गैडलाइन का हमेशा पालन करत इसको कोरोना के तिसरी लहर के भाय से मुक्त कराने में हम सब की भागिदारी होना चाहिए। हमें देंड़टन के दाने में अगरा है।